हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर। दिल से बात करेंगे Rattanindia शेयर की लेटेस्ट न्यूज़, शेयर करूंगा स्टॉक का चार्ट व्यू, तो डेफिनेटली वीडियो को अंत तक देख के जा सकती हो। और अगर पसंद आएगा तो लाइक तो कर ही देना, साथ में शेयर कर देना फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में, ताकि आप कल हमारी जो क्लास होने वाली है संडे की तरह को, तो उसमें आप ज्वाइन कर सको। और डेफिनेटली आप हमें इंस्टा में फॉलो कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों डेफिनेटली कुछ बड़ा होने वाला है इस Penny Stock में, जिसका नाम है Rattan India power limited share. Definitely radar में रखो। क्यों मैं बात कर रहा हूँ तो दिखा देता हूँ आपको कुछ फैक्ट्स। दोस्तों स्टॉक का चार्ट और स्टॉक के बारे में थोड़ा बताने से पहले एक बार इसका कामकाज हम देख लेते हैं Rattanindia power limited का। तो दोस्तों स्टॉक का प्राइस अभी चला 2 रुपये 55 पैसे के आसपास चल रहा है, ठीक है। और दोस्तों अगर बात करते हैं आज के कामकाज की, दोस्तों देख सकते हैं ऑलमोस्ट 70% के आसपास डिलीवरी लोग घर लेके गए। 27 लाख क्वान्टिटी इसमें ट्रेड हुई है, उसमें से 90 लाख क्वान्टिटी लोग घर लेके गए। तो दोस्तों आप देख सकते हो काफ़ी बड़े संख्या में लोग इस स्टॉक Penny Stock को घर लेके जा रहे हैं। तो डेफिनेटली दोस्तों मेरा मानना है कि जो भी लोग उसको घर लेके जा रहे हैं मोस्टली ये रिटेल है, ठीक है। तो डेफिनेटली लगातार Penny Stock में आप बोल सकते हो लोगों की रुचि बनी हुई है, और खासकर Rattanindia power जैसे शेयरों में। तो दोस्तों ये तो हो गया कि कामकाज स्टॉक में NSE BSE में काफ़ी अच्छा हो रहा है, लेकिन दोस्तों जो चार्ट है क्या हमें संकेत दे रहा है कि स्टॉक ऊपर जाएगा? तो मैं आपको लेटेस्ट चार्ट भी दिखाता हूँ और उसकी लेटेस्ट खबर भी दिखाऊंगा, तो आप बने रह सकते हो चैनल पर। तो दोस्तों आप देख सकते हो Rattanindia power share की जो लेटेस्ट न्यूज़ चल रही है मार्केट में आज के दिनों में, दोस्तों वो ये चल रही है कि स्टॉक में प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ी बहुत इंक्रीज़ हुई है हमारे इस क्वार्टर में 44% के आसपास, ऑलमोस्ट 6% के आसपास स्टेक मालिकों ने बाई किया, वो भी पब्लिक से बाई किया। तो ये एक अच्छी खबर निकल के आ रही है आपके रिटेल के लिए, राइट। दोस्तों एक बात को ध्यान रख लो, जैसे मैंने बहुत बार आपको बोला, अगर मालिकों ने होल्डिंग बाय करी है, परचेज करी है, इसका मतलब ये नहीं कि स्टॉक आज ही रॉकेट हो जाएगा, नहीं, ये उन्होंने बाय करी है लॉन्ग टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म का मतलब होता है 2 से 5 सालों के लिए। डेफिनेटली अगर आपका व्यू 2 से 5 सालों के लिए तो आप स्टॉक को होल्ड करके रख सकते हो। लेकिन दोस्तों मेरा मानना होता है हमेशा अगर आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, कभी भी कर रहे हो किसी स्टॉक्स में, तो हमेशा आपको दो चीज़ों का पता होना चाहिए, ठीक है। एक होता है आपका एंट्री प्राइस तो बहुत मेन है, लेकिन सबसे बड़ी बात होती है स्टॉप लॉस। जी हाँ दोस्तों, बहुत लोगों को स्टॉप लॉस ही नहीं पता होता कि हमें स्टॉक में एग्जिट कब करना है, ठीक है। I know ये 2 रुपये का स्टॉक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता लोगों को, लेकिन दोस्तों अगर आप ऐसा ही थिंकिंग रखोगे अपने दिमाग में, तो मेरे ख्याल से जो आप स्टॉक मार्केट में बड़े लार्ज कैप स्टॉक्स भी लोग इन्वेस्टमेंट करोगे ना, तो आपकी थिंकिंग शुरू से ऐसी रहेगी कि भैया आप तो कभी स्टॉप लॉस लगाओगे नहीं, और लार्ज कैप स्टॉक में जब आप इन्वेस्टमेंट करोगे उसमें भी आप स्टॉप लॉस लगाना भूल जाओगे। और जो 100 रुपये का स्टॉक होगा या 1000 रुपये का स्टॉक होगा, जब वो जीरो की कैटेगरी में आ जाएगा, तब आप बोलोगे काश मैंने उस समय स्टॉप लॉस लगा लिया होता। जैसे यस बैंक में बहुत सारे लोग 200 रुपये 300 रुपये के लेवल्स में फंसे हुए, ठीक है, क्योंकि उन्होंने कभी स्टॉप लॉस लगाया नहीं, उन्हें पता ही नहीं स्टॉप लॉस क्या होता है, ठीक है, और ना उनको ये पता है कि टारगेट क्या होता है, ठीक है। तो भाई इसलिए मैं कहता हूँ कि अगर आपको स्टॉक मार्केट में काम करना है तो टारगेट सबसे बड़ा होता है, ठीक है, और आपका स्टॉप लॉस भी बहुत ज़रूरी होता है, साथ में एंट्री पॉइंट तो बहुत ज़रूरी है। तो ये तीन चीज़ों से बन के ही आपकी सब कुछ बनता है। तो अगर आपको तीन चीज़ें पता है कि एंट्री कब करना है, स्टॉप लॉस क्या है, टारगेट क्या है, अगर आपको पता है तो आपको स्टॉक मार्केट में लॉन्ग टर्म में लॉस नहीं होने वाला। शॉर्ट टर्म में आपको थोड़ा आप बोल सकते हो कि ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपका जो ग्राफ होगा ऊपर ही तरफ जाने वाला है। तो इस बात को ध्यान रख लेना। अगर प्रमोटर होल्डिंग बढ़ी है तो इसका मतलब पॉजिटिव साइन है, मैं मान रहा हूँ, लेकिन प्लीज़ एक बार स्टॉप लॉस पक्का लगा लेना, जो अभी आपके साथ शेयर करूँगा। तो स्टॉप लॉस आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन में, एक सेकेंड आ रही तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने rattan power लिमिटेड शेयर का चार्ट खोला हुआ गूगल में। दोस्तों आप ध्यान देने वाली बात स्टॉक में ये है दोस्तों, स्टॉक लगातार 2.5 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है काफ़ी दिनों से, ठीक है। तो मैं आपको नहीं कह रहा हूँ कि स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करो, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ कि स्टॉक में क्या चल रहा है। दोस्तों आप ध्यान से देखोगे तो स्टॉक 2 रुपये के आसपास हमने खुद आपको रिकमेंड सजेस्ट किया था नवंबर दिसंबर के आसपास, ठीक है। और दोस्तों मेरा मानना है कि यही आपका एक स्टॉप लॉस होना चाहिए, राइट। अगर आप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर भी रहे हो तो आप प्लीज़ ये स्टॉप लॉस लगा के स्टॉक में आप बने रह सकते हो। जी हाँ दोस्तों, 2 रुपये 50 पैसे के आसपास आपको बाय नहीं करना। मैं ये कह रहा हूँ जिन्होंने स्टॉक को होल्ड कर रखा मैं उनके लिए गाइड कर रहा हूँ, राइट। अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो मेरे मानना है कि अगर ये स्टॉक इसके नीचे चले जाता है 1 रुपये 80 पैसे के आसपास, तो डेफिनेटली आप एक बार स्टॉक से हल्के हो जाना, राइट, क्योंकि ये फिर आपको काफ़ी नीचे के लेवल भी दिखा सकता है। क्या पता आपको ये 80 पैसे द्वारा 90 पैसे भी हो जाए। तो मेरा मानना है कि अगर स्टॉक आपका 1 रुपये 80 पैसे आता है तो एक बार हल्के हो जाओ वहाँ पर, और जब आपको 80 पैसे 70 पैसे मिले तब दोबारा एंट्री कर सकती हो, ठीक है। तो मैं क्यों कह रहा हूँ कि स्टॉक ये नीचे आ सकता है दोस्तों, देखिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि दोस्तों देखिए पहले मैंने जब स्टॉक को आपको दिया था तो 2 से 4 भी गया था, तो मैंने उसमें आपको दिया था तो ऊपर जाने के लिए दिया था और हमारा टारगेट अचीव हो गया था, ठीक है, वो इनफ था, ठीक है। लेकिन दोस्तों अब नीचे क्यों आ सकता है उसका कारण समझिए दोस्तों। देखिए यहाँ पर जब इसने एक लो बनाया था तो ये हाई टेस्ट किया था, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ जब एक सेकंड लो बनाया, L2 बनाया, लेकिन इस बार इसने एक H2 नहीं बनाया, मतलब ये हाई ब्रेक नहीं कर पाया, ये सेम रजिस्टेंस लेके नीचे गिर गया। तो बात को समझ पा रहे हो, सेम रजिस्टेंस लेके, मतलब इसे एक 10-15 पैसे का बफर लेके 10-15 पैसे ऊपर नीचे लेके नीचे गिर गया। तो दोस्तों प्राइस एक्शन में यही होता है, अगर ये इसको तोड़ देता ऊपर चले जाता तो डेफिनेटली मैं बोलता आप उसको होल्ड करो लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन स्टॉक ने ये हाई नहीं तोड़ा तो अभी आप स्टॉक को होल्ड मत करना। अभी आप हो सके ना तो बाय भी मत करना, लेकिन हाँ अगर आपने 2 रुपये के आसपास बाय किया है या 50 पैसे के आसपास बाय किया है या 1 रुपये के आसपास बाय किया है तो डेफिनेटली आप अभी होल्ड करो, लेकिन 1 रुपये 80 आए तो अपना स्टॉप लॉस लगा के स्टॉक से निकल जाना। और 6 मंथ का चार्ट हमें यही कह रहा है कि स्टॉक डेफिनेटली नीचे आ सकता है। दोस्तों देख सकते हो ये एक लो बना है 2 रुपये 55 पैसे का, 2 रुपये 50 पैसे के आसपास। जैसे ये लो ब्रेक होगा फिर डेफिनेटली आपका स्टॉक आराम से आपको 2 रुपये का टारगेट दिखा सकता है। तो मेरा मानना ये भाई स्टॉक में आपको कुछ बड़ा होने वाला है, वो बड़ा होगा नीचे की तरफ के लिए, ना कि ऊपर की तरफ के लिए, ठीक है। जब ऊपर की तरफ के लिए होना था तो हमने बहुत चिल्ला चिल्ला के हज़ार बार आपको बोला कि स्टॉक को बाय कर लो, बाय कर लो, बाय कर लो, तब तो मेरे ख्याल से किसी ने इन्वेस्टमेंट नहीं करी होगी। तो चलो नहीं करी तो अब आपको गाइड कर रहा हूँ कि अब इन्वेस्टमेंट मत करना, अभी काफ़ी हायर लेवल्स में स्टॉक ट्रेड कर रहा है, तो फंसना नहीं है आपको, ठीक है भाई। आपको अगर अच्छी एंट्री मिलती है, हाँ 2 रुपये के आसपास अगर आप सपोर्ट लेके ऊपर जाता है तो डेफिनेटली आप इन्वेस्टमेंट कर सकती हो, ठीक है। और 1 रुपये का 80 का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। तो इस वीडियो में इतना ही, चलो बाय बाय।